तो हेलो गाइज कैसे हो वेलकम टू दा न्यू वीडियो और जैसे कि आपको वीडियो का टाइटल देखके पता लग गया होगा तो इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही सिंपल चीजे बताने वाला हूँ और वो चीजे ये हैं कि जो BGMI की 1.6 अपडेट है वो कब आएगी क क्योंकि अभी चल रही है 1.5 अपडेट और BGMI का नया सीजन यानि की C1 S2 साइकल 1 सीजन 2 वो कब आएगा उस बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो बहुती ज़्यादा छोटी और इंफॉर्मेटिव होने वाली है तो एंड तक देखना कहीं भी स्किप मत क करना तो जादा टाइम वेश्ट ना करते हुए सीधा वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि सीजन 1 साइकल 2 कब आएगा तो जैसे कि अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो यह BGMI की ओफिशल वेब साइट से लिया गया है तो इसमें साफ साफ कि जो सीजन 1 साइकल 1 है वो 14 जुलाई से लेके 16 सेप्टेंबर तक है तो इससे साफ साफ पता लग रहा है कि जो C1 S2 है वो यह तो 16 सेप्टेंबर को यह 17 सेप्टेंबर को जब लोंच हो जाएगा और उसी डेट पे उसका नया रोयल पास भी लोंच हो जाएगा यानि कि अ आप इस फ्लो चार्ट से समझ लो कि साइकल 1 एक साइकल के अंदर 3 सीजन है और हर सीजन के अंदर 2 मन्त है तो अभी C1 S1 M2 चल रहा है तो जो 16 सेप्टेंबर को लोंच होगा वो C1 S2 M1 होगा समझी होगे भाई अब तक तो आप और मेंली आपको तो डेट से मतलब है तो ड 14 सेप्टेंबर जब नया सीजन हमें देखने को मिल जाएगा और साथी साथ नया रोयल पास देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं कि 1.6 अपडेट कब आएगी तो भाई जैसा कि आपको पता है जो भी अपडेट आती है वो नया सीजन आने से एक हफता पहले आती है अ को आएगी 9-11 September के बीच में या तो 9 September को आएगी या 10 September को या 11 September को आफ़ोर 12 मतलब इन 3-4 दिन के अदर आ जाएगी 9 से 12 समझ के चल लो आप 9 से 12 September के अंदर अपनी 1.6 Update आ जाएगी तो गाइस आई होप आपको वीडियlaughter को पसंद आ Strike कर दो चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर दो अगर कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट कर देना मैं वहापे समझा दूआ और मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फोलो कर लेना तो मैं मिलता हम आपसे नेक्ट वीडियो में थैंक यू वीडियो को यहां तक देखने के लिए बाई बाई